नमस्कार। ऋग्वेद में बोला गया है कि जब किसी भी मनुष्य का उसके मस्तिष्क, उसके हृदय और उसके कर्मों का, ये तीनों चीजों का अगर जीवन में एक रूपता हो तो उस व्यक्ति को सफल होने से संसार का कोई भी ताकत नहीं रोक सकता है, क्योंकि उसका मन, उसका कर्म और उसका खुद का आत्मविश्वास उसके साथ है। अब यहाँ पे प्रश्न उठता है कि मस्तिष्क का अर्थ क्या हुआ? मस्तिष्क का अर्थ हुआ कि आपके किए गए कर्मों का परफेक्ट कैलकुलेशन। पहला कैलकुलेशन जो आप कर्म कर रहे हैं, दूसरा कैलकुलेशन कि आप अपने जीवन में अपनी परिस्थिति को जो आप कर्म कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग, साथ में ग्रहों की परिस्थितियों को और अपने खुद की कैपेबिलिटी यानी कैपेसिटी को देख करके वह किया गया कर्म जो आप दिल से करोगे तो जीवन में सफलता मिलने ही मिलने है, कोई नहीं रोक सकता। यह ऋग्वेद में कहा गया है। इसलिए जीवन में इन तीजों, इन तीन चीजों का एक रूपता होना अत्यंत आवश्यक होता है। नमस्कार प्रिय मकर राशि वाले, मैं हूं astrologer dr. ravi gupta और स्वागत करता हूं आज के मेरे बहुत ही खास कार्यक्रम में कि प्रिय मकर राशि वाले 4 नवंबर 2023 से लेकर के 7 दिसंबर 2024 तक ग्रहों की स्थितियां इस प्रकार से आपके जीवन में अनुकूल है कि आप बनोगे विश्व विजेता और जीवन में होगा बहुत बड़ा चमत्कार। जी हाँ प्रिय मकर राशि वाले, आज की जो वीडियो है बहुत ही नॉलेजेबल है और कहते हैं कि जब ग्रहों का प्रभाव मनुष्य के ऊपर पड़ता है तो वह अच्छा और बुरा दोनों प्रकार का फल देता है। तो आज मैं आखिर बताऊंगा क्यों आप विश्व विजेता बनने वाले हैं, क्या जीवन में बदलाव होने वाला है। ये जो वीडियो है चंद्र राशि के अनुसार आधारित है। अगर आपको अपना चंद्र राशि पता है तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपको अपना चंद्र राशि नहीं पता है तो आप लग्न के हिसाब से या नाम के हिसाब से इस जानकारी को निश्चित तौर पर परफेक्ट तरीके से देख सकते हैं। प्रिय मकर राशि वाले, दो तीन महत्वपूर्ण बात आपको पहले मैं बता दूं। पहली बात कि आपका जन्म जो है मकर राशि में है। मकर राशि के स्वामी भी शनि होते हैं और कुंभ राशि के भी स्वामी शनि होते हैं। परंतु मैं आपको एक बात यह बताना चाहता हूं कि मकर राशि में शनि का प्रभाव ज्यादा होता है। और शनि क्या है? कर्म के दाता, पिछले जन्म के कर्म के दाता, इस जन्म में किए गए अच्छे और बुरे कर्म के दाता। इसलिए मकर राशि वाले, आपका जन्म एक सामान्य गरीब परिवार में हो, एक सामान्य गरीब से मध्यम परिवार में हो या करोड़पति अरबपति परिवार में भी क्यों ना हो, लेकिन आपका उम्र 15-16 वर्ष आते आते, हालांकि 15-16 वर्ष भी मैं थोड़ा ज्यादा बोल रहा हूं, जीवन में पारिवारिक और सामाजिक जिम्मेवारी, जिसको रिस्पॉन्सिबिलिटी बोलते हैं, आपके माथे पे, आपके कंधे पे आके तांडव मचाना चालू कर देता है। क्योंकि शनि आपके जीवन में, ये मत सोचो कि इस जन्म में मेरा कोई खराब कर्म है तो दुख क्यों है, ये पिछले जन्म के भी कर्मों का फल देते हैं। लेकिन अब जो है यही शनि आपके जीवन में आपको विश्व विजेता बनाने जा रहे हैं। आखिर क्यों, इसकी संपूर्ण जानकारी मैं दूंगा। प्रिय मकर राशि वाले, वर्तमान समय में आपके जीवन में शनि की साढ़े साती का तृतीय चरण चल रहा है। तृतीय चरण अर्थात एक ऐसा चरण जो पैरों से होकर के खत्म होगा, मतलब जीवन में कुछ बड़ा बदलाव होने वाला है। मैं आपको यह बताना चाहता हूं मकर राशि वाले, जब शनि का प्रथम चरण और द्वितीय चरण रहा तो निश्चित तौर पे जीवन में परेशानियां बढ़ी। हालांकि प्रथम चरण में धनु राशि का शनि निश्चित तौर पे आपके जीवन में 2014 से तनाव और परेशानी बढ़ाना तो चालू कर ही दिया था, लेकिन द्वितीय चरण में मस्तिष्क भाव का शनि आपके जीवन में हर वो चीज बर्बाद कर दिया जो आप सोच नहीं सकते थे। पहला बात तो लगन भाव में शनि, और दूसरा मतलब हुआ सप्तम भाव पे और तीसरे भाव पे शनि की दृष्टि। यानी पिछले साढ़े तीन से चार वर्षों में जो आपका समय रहा, घर का व्यर्थ का स्थानांतरण, जीवन में कुछ स्वयं से गलत डिसीजन लेने के कारण जो है अस्थिरता, व्यापार का नुकसान, स्थानांतरण, माता को कष्ट या माता की मृत्यु, आपके कर्म क्षेत्रों से आपको व्यर्थ का दूर कर देना, वैवाहिक जीवन को लेकर के गलत जगह पे विवाह हो जाना, आपके पिता या माता या समाज के लोग ना चाह करके भी आपसे व्यर्थ की दुश्मनी मोल लेना, और इसके अलावा खुद का सारा पैसा खत्म हो जाना। यानी पिछले ढाई तीन वर्षों में जो आपने अपमान, बेइज्जती, धन का नुकसान जो सहा, वो कहीं न तो कहीं बहुत ही दुखद रहा। लेकिन कहते हैं ना कि लोहा हो या सोना हो, जितना उसको तपाओगे उतना वो अपने प्रारंभिक प्रारूप में आएगा। सोना को जितना तपाओगे उतना पीला होगा, लोहा को जितना तपाओगे उतना काला और मजबूत होगा। इसलिए बुरे वक्त में बहुत कुछ मनुष्य अपने जीवन में 100% सीख भी जाता है। मकर राशि वाले, अब मुद्दा आता है कि आखिर वीडियो का रीजन क्या है। 4 नवंबर से शनि जो है वर्तमान समय में आपके कुंडली के द्वितीय भाव पे विराजमान है और अब आप जीवन के शनि के साढ़े साती के तृतीय चरण से गुजर रहे हैं। यानी शनि वर्तमान समय में पैरों पे है और ज्योतिष शास्त्र में द्वितीय भाव द्वितीय भाव में बैठा हुआ है, जो धन का भाव होता है। 4 नवंबर को शनि कुंभ राशि में मार्गी हो जाएंगे, ये सामान्य बात है, मुद्दा ये नहीं है। मुद्दा ये है कि 4 नवंबर से 7 दिसंबर 2024 तक शनि हो जाएंगे अपने जीवन में सर्वाधिक शक्तिशाली। आखिर क्यों, मैं बताना चाहता हूं। 4 नवंबर तक शनि जो है 5.8 यानी 5.9 डिग्री के आसपास रहेंगे, जो निश्चित तौर पे अशुभ माना जाता है, कमजोर अवस्था माना जाता है। यानी और 4 नवंबर से शनि अपनी स्वयं की राशि में बाल अवस्था में चले जाएंगे। जब भी कोई ग्रह विषम राशि में होता है और 6 डिग्री के ऊपर जाता है तो वह चला जाता है बाल अवस्था में। यानी शनि जो है आपके लग्न और राशि के स्वामी होके जो धन भाव में बैठे हुए हैं अब हो रहे हैं मजबूत। इसके बाद यही जो है 4 नवंबर से दिसंबर के मध्य में ये बाल अवस्था में जाएंगे, कुमार अवस्था में जाएंगे और फिर युवा अवस्था में जाएंगे, फिर ये जो है वृद्ध अवस्था में जाएंगे, क्योंकि आपके जीवन में शनि जो है अभी मृत अवस्था में थे, अभी भी 4 नवंबर से पहले मृत अवस्था में थे। इसलिए 2023 में जनवरी से कुंभ राशि में शनि के फल जाने के बाद भी आपको तृतीय चरण का कोई शुभ फल नहीं मिला, क्योंकि शनि के तृतीय चरण लाभकारी होते हैं और कोई प्रभाव नहीं मिला धन भाव में जाने के बाद। अब जैसे ही शनि जो है बाल अवस्था, कुमार अवस्था और युवा अवस्था में पूरे एक साल के लिए रहने वाले हैं, आपके जीवन में सबसे पहला शनि के साढ़े साती का अंतिम चरण का बेनिफिट मिलना चालू होगा, जिसमें सबसे पहला बेनिफिट होगा कि आप अपने जीवन में, समझने वाली बात है, आप अपने जीवन में जो अपने व्यर्थ के घर से दूर हुए उससे बचना चालू कर देगा। पाई पाई रुपए के लिए जो आप परेशान थे, मनी सेविंग आपके जीवन में प्रारंभ हो जाएगा। इसके अलावा द्वितीय भाव में शनि का प्रबल होने का मतलब यह हुआ आप गलत रिलेशनशिप में गए, उनसे जो है आपका कहीं ना तो कहीं रिश्ता खत्म होगा। इसके अलावा विवाह के बहुत ही अच्छे अच्छे रिश्ते आने चालू हो जाएंगे। आपके ही परिवार के लोग, आपके ही समाज के लोग जो आपको ना चाह करके भी गलत बातें बोलते थे, उन लोगों के समक्ष आपकी ख्याति और पावर वापस आनी चालू हो जाएंगी। लोगों को लगता था कि आप अपने जीवन में फेल हो गए, लोगों को लगता था कि आप जीवन में आप कुछ नहीं कर पाओगे। अब वास्तविक तौर पे आपके अंदर एक एनर्जी, एक ताकत और एक कहीं ना तो कहीं लोगों के मध्य में चाल चलने की, प्लानिंग करने की आइडिया आपके अंदर में आ जाएगा। ज्योतिष शास्त्र कहता है कि द्वितीय भाव में जब कुंभ राशि बैठ जाए तो यह मनुष्य को उसके मेहनत के अनुसार फल देने वाला होता है। यानी द्वितीय भाव का कुंभ राशि का शनि, ऊपर से बाल अवस्था, कुमार अवस्था और युवा अवस्था का शनि जितना मेहनत करोगे उसका 10 गुना फल देना चालू कर देगा। ढाई तीन वर्षों से अकॉर्डिंग योर कैपेबिलिटी, कैपेसिटी और वर्किंग के अनुसार कोई भी बेनिफिट शनि नहीं दे रहा था। इसके अलावा मकर राशि वाले लग्न का स्वामी का धन भाव में जाना और मजबूत होना, जीवन के बड़े-बड़े कठोर और मजबूत डिसीजन आप लेना चालू कर दोगे। जो लोगों को लगता था कि आप अपने जीवन में फेलियर हो चुके हो, अब लोगों के मध्य में वह पुनः ठीक होगा, आपकी इज्जत, सम्मान और ख्याति बढ़नी चालू हो जाएगी। इसके अलावा जो है शनि का द्वितीय भाव में बैठना, और ज्योतिष शास्त्र कहता है कि अगर द्वितीय भाव का शनि का बृहस्पति के साथ कहीं न तो कहीं अगर युति हो जाए या कोई संबंध बन जाए तो मनुष्य अपने जीवन में अत्यधिक ज्ञानी, अत्यधिक धनी और अत्यधिक जो है सफलता प्राप्त करता है, लोग उसका कितना भी विरोध कर दे। तो शनि चतुर्थ भाव पे दृष्टि डाल रहा है अपने नीच का, जहां इसके नीच दृष्टि का फल नहीं मिल पाएगा क्योंकि वहां पे 1 मई तक बृहस्पति विराजमान हुआ पड़ा है। यानी बृहस्पति का विराजमान होने का मतलब हुआ कि आप अपने जीवन में बहुत जल्द संपत्ति, बहुत जल्द प्रॉपर्टी लेने वाले हैं। बहुत जल्द जो है आप व्यर्थ की स्थानांतरण जो हुए थे, आपके घर से दूरियां बन गई थी, व्यर्थ का ए, कह सकता हूं कि ना चाह कर कभी कलेश हुआ, वह सभी चीजें ठीक होनी चालू हो जाएंगी। अष्टम भाव पे शनि का दृष्टि पड़ने का मतलब यह हुआ कि जो व्यर्थ का केस मुकदमा में आप फंसे उससे बाहर निकल जाएंगे। अष्टम भाव में शनि का दृष्टि पड़ने का मतलब यह हुआ कि एक वर्षों में जो है पेट और पैरों की समस्या से आपकी मुक्ति मिल जाएगी। शनि का आय स्थान पे दृष्टि, अकॉर्डिंग होरोस्कोप, कोई ग्रह लग्न का स्वामी हो और द्वितीय भाव पे विराजमान हो और एकादश भाव से उसका दृष्टि संबंध बन जाए तो मनुष्य अपने जीवन में यथा धन संपत्ति और दौलत का मालिक होता है। बस वो ग्रह की परिस्थिति ठीक होनी चाहिए। तो कुंभ राशि शनि की मूल त्रिकोण राशि है, तो यह आपको यथा दौलत और संपत्ति का मालिक भी बनाएगा। इसके अलावा मकर राशि वाले आय स्थान पे शनि का विराजमान होना यह दिखाने वाला रहेगा कि आपके जीवन में जो है शनि मानसिक शांति भी देगा। आपके पिता से जो तालमेल खराब हुए वह ठीक करेगा। आप अपने जीवन में खुद का धन को गलत जगह पे इन्वेस्ट किए या ठग लिया गया, उससे आपको बचाना चालू करेगा। ढाई तीन वर्षों से अपने इच्छा के लिए कुछ आपने किया ही नहीं, ना खुद का कुछ महंगा गैजेट्स परचेज कर पाए, ना खुद की संपत्ति परचेज कर पाए, ना वाहन परचेज कर पाए। इवन कि छोटे भाई बहन हो या बड़े भाई बहन सो दूरियां बना करके रखा।
अब इसमें आपको बचाव चालू करना चालू कर देगा। और यही शनि जब आपके जीवन में जून के बाद कुमार अवस्था में जाएंगे ना, कह सकता हूं अप्रैल के बाद, तो आपके विवाह के कार्यक्रम सफल होने चालू हो जाएंगे, जीवन साथी का स्वास्थ्य ठीक होना चालू हो जाएगा, व्यापारिक दृष्टिकोण आपके जीवन में परफेक्ट तौर पे सही होना चालू हो जाएगा। इसका मतलब आपके जीवन में मकर राशि वाले आपके दुख के दिन अब जाने वाले हैं। शनि के साढ़े साती का अंतिम चरण का शुभ फल प्राप्त होने वाला है और जीवन में बदलाव होने वाला है। फिर भी इसके प्रभाव को बेहतर बनाने के लिए सिर्फ और सिर्फ शिव चालीसा, हनुमान चालीसा और माता दुर्गा का आराधना कर लो। आप देखो जीवन में एक ऐसा बदलाव होगा जो आपने कभी सोचा भी नहीं था। तो प्रिय मकर राशि वाले, आखिर शनि क्यों आपको विश्व विजेता बनाने वाला है, इसके संपूर्ण और बृहत भविष्यवाणी मैंने आपको कर दिया। उम्मीद करता हूं कि मकर राशि वाले बताए गए जानकारी से संतुष्ट होंगे। चैनल पर नए हैं तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलता हूं अगली वीडियो में और महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ। तब तक के लिए astrologer dr. Ravi Gupta का आप सभी को नमस्कार। अच्छे से रहिए, धन्यवाद।